हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग करने जा रहे हैं the digestive system. यहाँ ये जो सीरीज मैंने लाई है ये KVPY, NTSE और फाउंडेशन की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है। मैंने यहाँ सेलेना बुक का यूज़ किया है क्योंकि मुझे इससे बेटर रिसोर्स इस लेवल पर नहीं मिला और मैं आपको बता सकता हूँ कि इससे जो हम चैप्टर्स कवर करेंगे उसकी रूटीन मैं आपको जल्द दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले why the digestive system, digestive system का फंक्शन क्या है। तो यहाँ पर हम लोग जनरली देख सकते हैं, आपने जूनियर क्लासेस में भी पढ़ा है कि जो फूड होता है उसे छोटे पार्ट्स में ब्रेक करके अब्जॉर्बेबल फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है और तब हमारा जो ब्लड होता है वो इस फूड फूड के न्यूट्रिएंट्स को लेता है और उसे अलग-अलग पार्ट्स ऑफ the body को पहुंचाता है। हमारे cells directly macro food particles को नहीं एब्जॉर्ब कर सकते, इसीलिए उन्हें छोटे पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है और यही डेफिनेशन यहाँ डाइजेशन की दी गई है। इसके बाद यहाँ एंजाइम्स की बात की गई है। एंजाइम्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, न सिर्फ आपके प्रेजेंट क्लास में बल्कि आपको 11th और 12th के जो बायोकेमिस्ट्री के चैप्टर्स होंगे उनमें भी काफ़ी हेल्प मिलेगी अगर आप एंजाइम्स को याद रखते हैं। तो यहाँ पर एंजाइम्स की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दी गई है। अगर आपने केमिस्ट्री में कैटालिसिस और कैटलिस्ट्स के बारे में पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि जो कैटलिस्ट्स होते हैं वो एक ऑप्टिमम पीएच पर काम करते हैं, उन्हें एक ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए होता है, वो सिर्फ रेट को बढ़ाते हैं न कि इंथैल्पी को, और जो उनकी फंक्शनिंग होती है वो अलग-अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करती है और वो प्रोटीन्स होते हैं एंजाइम्स यहाँ पर, उन्हें हीट कर देने पर वो ब्रेक डाउन कर जाते हैं। इन्हें हम बायोलॉजिकल कैटलिस्ट्स मान सकते हैं। यहाँ पे जो 7 पॉइंट्स दिए गए हैं आप उन्हें एक बार पढ़ लें। अगला हम लोग चलते हैं the parts of the digestive system पर। यहाँ पे एलिमेंट्री कैनाल और डाइजेस्टिव ग्लैंड्स के बारे में बात की गई है। सबसे पहले हम लोग एलिमेंट्री कैनाल की जो पार्ट्स होते हैं उनके बारे में बात करेंगे। सबसे पहला जो आता है फूड के इस ब्रेकडाउन के प्रोसेस में वो है माउथ। माउथ को हम बकल कैविटी भी कहते हैं। यहाँ पर जो लिप्स का फंक्शन है वो दिया गया है कि ये हमारे माउथ को क्लोज करने में, हमारे जो स्पीकिंग होती है उसमें हेल्प करती है और इसके साथ ही बाकी पॉइंट्स को आप देख सकते हैं। लिप्स की भी फंक्शंस यहाँ दी गई हैं, कैसे लिप्स फूड को मिक्स करने में, उसे सलाइवा के साथ मिक्स करने में, हमारे चूइंग के प्रोसेस और उसे निगलने में और स्पीकिंग में भी हेल्प करता है। अगला यहाँ पे टीथ की बात की गई है। टीथ को डेंटिशन भी कहा जाता है। टीथ के बारे में यहाँ सबसे पहली बात है कि टीथ भी हमें स्पीकिंग में हेल्प करता है। इसके बारे में आप हिंदी में पढ़े होंगे जहाँ पर हमें प्रोनाउंसिएशन और उसकी टेक्निक्स के बारे में बताया जाता है और कैसे अलग-अलग पार्ट से अलग-अलग साउंड्स निकलती हैं उसके बारे में आपको पता ही होगा।
यहाँ पर हम टीथ के डिफरेंट कैटेगरीज की बात करते हैं। सबसे पहले इंसिजर्स, फिर कैनाइंस, फिर प्रीमोलर्स और मोलर्स। इंसिजर्स फूड को कट करने के काम आते हैं, कैनाइंस फूड को टीयर करने के काम आते हैं, प्रीमोलर्स और मोलर्स फूड को च्यू करने के काम आते हैं। जो इस टीथ की डिवीजन है इसके बारे में आपने डिटेल में पढ़ा होगा कि कैसे जो कैनाइंस होते हैं वो कार्निवोरस एनिमल्स में काफ़ी डेवलप्ड होते हैं और जो मोलर्स होते हैं वो हर्बीवोरस एनिमल में काफ़ी डेवलप होते हैं, क्योंकि उन्हें ज़्यादा च्यूइंग करना होता है, जबकि कार्निवोर्स को ज़्यादा टीयर करना होता है मीट वगैरह को। हमारे अंदर कैनाइंस भी डेवलप्ड हैं, पर वो उतने ज़्यादा डेवलप नहीं कि हमें कार्निवोर्स की कैटेगरी में रखा जाए, और हमारे यहाँ जो मोलर्स होते हैं वो ज़्यादा डेवलप्ड होते हैं। इसके साथ ही एक एक्स्ट्रा पेयर ऑफ मोलर भी हमारे टीथ में आता है जिसे विजडम टूथ कहा जाता है। ये 17 से 20 इयर्स ऑफ एज के बीच आता है। बाकी टीथ हम जनरली देखते हैं कि 12, 13, 14 की एज आते आते हो जाते हैं, लेकिन जो विजडम टूथ होता है इसे डेवलप होते काफ़ी समय लग जाता है। यहाँ पर अगला हम लोग बात किए हैं कि जो हमारे मैमेलियन टीथ होते हैं वो हेट्रोडोंट होते हैं, मतलब टीथ के अलग अलग कैटेगरीज होते हैं। और जबकि कुछ एनिमल्स को ऐसा देखा गया है कि वो होमोडोंट होते हैं। जैसे आप यहाँ एग्जांपल्स याद रखें कि लिजर्ड और फ्रॉग होमोडोंट होते हैं, मतलब उनकी जो टीथ की कैटेगरीज होती हैं वो एक ही तरह की होती है। Confusion over the name molar. The dentists usually call the premolars of a child as molars, but since the grinders appear in two sets, first the ones that are shed and regrown, and second that appear only once as permanent grinders. It is scientifically more appropriate to give two separate names to the two kinds as premolars and molars right from the beginning. तो जनरली क्या होता है कि जो स्मॉल चिल्ड्रन होते हैं उनमें ये मोलर्स फिर से नहीं उगते, मतलब जो मोलर टीथ होते हैं वो दो बार नहीं आते, वो बस एक ही सेट में आते हैं जो कि परमानेंट टीथ में होता है। जो बच्चों में जनरली जिसे मोलर्स कह दिया जाता है वो असल में प्री मोलर टीथ होते हैं, जिनका कैरेक्टरिस्टिक हम देख सकते हैं कि उनका जो शेप और बनावट होती है वो अलग होती है मोलर टीथ से। Mammalian teeth appear in two sets during life. In humans, the milk teeth uh, consists of 20 teeth which start growing through the gums when the child is about 7 to 8 months old and are completed when he is 2 years old. तो ये हमारे लाइफ का एक जनरल एक्सपीरियंस है जिसे आप सीख सकते हैं कि हमारे लाइफ में हमने देखा है कि हमारे भी टू सेट ऑफ टीथ उगे थे। जो पहले मिल्क टीथ थे वो समय के साथ हट जाते हैं और उनको रिप्लेस कर देते हैं हमारे परमानेंट टीथ। परमानेंट टीथ हमारे साथ पूरी लाइफ रहते हैं और जनरली ये रिप्लेसेबल नहीं होते हैं। The number of permanent teeth of mammals is usually indicated in a formula which the number of incisors, canines, premolars and molars is given strictly in the same order for one half of each jaw. The human dental formula is as follows. तो ये जो डेंटल फॉर्मूला है आप इसे याद रख सकते हैं क्योंकि इससे कभी-कभी डायरेक्टली क्वेश्चंस आ जाते हैं। बच्चों में 20 टीथ होता है, हम उसे पहले तो चार भागों में डिवाइड करें तो वो 5 टीथ ईच होता है, उसे 2 1 2 0 के फॉर्मूले पे रखा जा सकता है, मतलब 2 जो होते हैं इंसिजर्स, वन कैनाइन और टू प्रीमोलर्स। ह्यूमन एडोलेसेंट्स में 28 टीथ होते हैं जो कि परमानेंट होते हैं। इसका फॉर्मूला 2122 है, जबकि एडल्ट्स में 2123। तो जो वो मोलर टीथ एक एक्स्ट्रा उगाता है, जैसा मैंने बताया कि विजडम टूथ होता है। Structure of a tooth, the general structure of all types of teeth is the same. Each tooth consists of a crown or a part exposed above the gum, the root or a part embedded in a cup-like socket of the jaw, jawbone. The root consists of a single process or fang as in incisors and canines, or of two processes of fangs in the premolars and lower molars and three in the upper molars. The neck is a slight constriction between the root and the crown. In the vertical section, a tooth shows the following parts. तो जो स्ट्रक्चर ऑफ टीथ है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट नहीं है मैं कहूँगा ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए, लेकिन आपको पता होना चाहिए क्योंकि जनरली ये चीज़ जूनियर क्लासेस में भी डिस्कस की जाती है। तो आप बस टीथ के जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है इसे याद कर लें कि सबसे ऊपर enamel, dentine, gum, pulp, root, jawbone और सीमेंट होता है नीचे में। जनरली जो कैविटीज़ होते हैं वो हमारे इनामल को डैमेज कर देते हैं, जिससे हमारा जो डेंटाइन और गम होता है वो एक्सपोज हो जाता है बाहरी जर्म्स के लिए या फिर बाहरी सेंसेशंस के लिए। हमारा जो इनामल है वो असल में हमारे बॉडी का एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोर्शन होता है। इसमें calcium phosphate C A three P O four whole twice ऐसे स्ट्रॉन्ग केमिकल जिसे हम कह सकते हैं होते हैं, और फ्लोराइड टूथपेस्ट क्या करता है कि इसी को कैल्शियम फ्लोराइड में कन्वर्ट कर देता है जो कि सी एफ टू होता है। ये एक ट्रिवियल पीस ऑफ इंफॉर्मेशन है जो कि आप याद रख सकते हैं कि हमारे टीथ में जो केमिकल होता है वो होता है C A three P O four whole twice. अगला हम लोग आगे देखते हैं द सलाइवरी ग्लैंड्स। अगला हम लोग जो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं हमारे बकल कैविटी में और उसके आसपास, उसके बारे में बात करते हैं। Parotid glands located just in front of and beneath each ear. Submandibular glands lying close to the inner side of lower jaw in each side and sublingual glands below the tongue. तो ये तीन हमारे जो सलाइवरी ग्लैंड्स के पेयर्स होते हैं उनके बारे में यहाँ दिया गया है। अभी बात हो रही है कि हो सकता है एक fourth pair of salivary glands भी हो, और अगर ऐसा कुछ आएगा तो आपको अपडेट मिल जाएंगे इसके बारे में। Ducts from each gland transport the secreted saliva into the mouth. Small quantities of saliva keep secreting at all times. While eating, the salivary flow is considerably increased. Sometimes even the sight, smell or just a thought of tasty food can cause an increased flow of saliva, resulting in the watering of mouth. Watering of mouth एक phenomena है जिसे हम सब ने experience किया होगा। जनरली क्या होता है कि जब हमें कुछ अच्छे फूड का साइट या फिर थॉट या फिर स्मेल होता है तो हमारे माउथ को माउथ में काफ़ी ज़्यादा सलाइवा आ जाता है और इसे ही वाटरिंग कहा जाता है माउथ का।
Saliva is very slightly acidic. आप ये इन्फॉर्मेशन याद रखें कि इसका पीएच क्या होता है, क्योंकि डायरेक्टली ये चीज़ पूछा जा सकता है। फ्लूइड कंटेनिंग वाटर, इसमें 99% वाटर होता है और एक एंजाइम होता है जिसे सलाइवरी अमाइलेज कहते हैं या फिर टाइलिन कहते हैं। अमाइलेज जनरली उन कंपाउंड्स को कहा जाता है जो कि कार्बोहाइड्रेट्स के डाइजेशन में हेल्प करते हैं, उनके ब्रेकडाउन में हेल्प करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ सलाइवरी अमाइलेज जो कि कार्बोहाइड्रेट्स के बेसिक ब्रेकडाउन में हेल्प करता है। ये हम लोग देख सकते हैं फंक्शन ऑफ सलाइवा क्या क्या है। ये मॉइस्टन और लिब्रिकेट करता है जो कि स्पीकिंग और स्वालोइंग में भी हेल्प करता है टंग की। Moistens and lubricates food, which again helps in swallowing, acts as a solvent, dissolving some food particles to simulate taste buds of tongue, helps food particles to stick together to form a bolus so that they can be swallowed in a mass. आप ये याद रखें कि जो फूड मास हमारे माउथ से स्वॉलो होकर इसोफेगस के थ्रू स्टमक में जाता है उसे बोलस कहा जाता है। और सलाइवा की ये फंक्शंस आप काफ़ी आसानी से समझ सकते हैं कि सलाइवा हेल्प करता है फूड को लुब्रिकेट, टंग को लुब्रिकेट, फूड को बोलस बनाने में, और जो हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स हैं उनको एक्टिवेट करने के लिए फूड को एक सॉल्वेंट प्रोवाइड करता है। इसके बाद जो है digest starch, its enzyme ptyalin convert starch into maltose. तो जो स्टार्च होता है वो असल में एक पॉलीसैकेराइड है। पॉली का मतलब होता है ज़्यादा, मतलब मेनी इन नंबर, और सैकेराइड मतलब शुगर। तो काफ़ी सारे शुगर्स के मिलकर ये स्टार्च बनता है और इसको ये माल्टोज में ब्रेक कर देता है जो कि एक डाईसैकेराइड है। डाई का मतलब दो और सैकेराइड मतलब शुगर। माल्टोज दो ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। इसी आ, हम और कह सकते हैं कि जो मोनोसैकेराइड्स के मैं आपको यहीं पर एग्जांपल दे देता हूँ। मोनोसैकेराइड्स में ग्लूकोज आता है, गैलेक्टोज आता है और फ्रुक्टोज आता है। तो जो हमारा शुगर होता है, केन शुगर जिसे कहते हैं, वो सुक्रोज होता है जो कि एक फ्रुक्टोज और एक ग्लूकोज से मिलकर बना होता है। और ये जो माल्टोज होता है वो दो ग्लूकोज से मिलकर बना होता है, जबकि जो लैक्टोज जो कि मिल्क में पाया जाता है वो एक ग्लूकोज और एक गैलेक्टोज से मिलकर बना होता है। इस इंफॉर्मेशन को आप याद रखने की कोशिश करें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और हाँ, हो सकता है आपसे डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जाए कि which monosaccharides combine to form the disaccharide maltose या द डाइसैकेराइड सुक्रोज। अगला देखते हैं, cleans the mouth and tends to destroy germs to prevent tooth decay. हमारे सलाइवा में कुछ जर्म को डिस्ट्रॉय करने वाले एंजाइम्स भी होते हैं और केमिकल्स भी होते हैं। Dryness in mouth gives a feeling of thirst to replenish body water. The saliva aids in water balance of the body. हमारी जो सलाइवा होती है वो बॉडी की वाटर बैलेंस को बनाने में काम आती है। Swallowing and the peristalsis, the tongue presses upward and back against the roof Of the mouth, and this forces the bolus into the throat or the pharynx. The soft back of the roof of the mouth cavity, जिसे soft palate कहते हैं, ये closes the opening between the throat and the nasal passage. The larynx, voice box, which is located at the entrance of the windpipe, is pulled upward and bring it close to the back of the tongue when a flap called epiglottis closes in the opening. Epiglottis एक असल में काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे Digestive System का। ये क्या करता है कि जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, आपने देखा होगा जो डायग्राम में कि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट और डाइजेस्टिव ट्रैक्ट एक ही जगह से निकलते हैं दोनों, और इसी ओपनिंग को बंद करने में काम आता है एपिग्लॉटिस। तो जब भी हम कोई फूड को स्वॉलो करते हैं तो ये एपिग्लॉटिस बंद कर देता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को और फूड आसानी से डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से निकल जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि इसके क्लोज होने में दिक्कत आ जाती है, जिसके कारण कुछ फूड पार्टिकल हमारे विंड पाइप के अंदर जा सकते हैं। उस समय इंटेंस कफिंग होती है और हो सकता है कि अगर, अ, काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में फूड अंदर चला जाए विंड पाइप के तो वो हमारे हेल्थ के लिए भी हानिकारक हो सकता है। Once the food reaches the esophagus, it is conducted behind, uh, behind by a special movement called peristalsis. Peristalsis is a wave of constriction caused by circular muscles of the guts pushing the food along. मैं आपको कोशिश करता हूँ इसे यहाँ पे शो करने की। तो मान लीजिए ये ईसोफेगस है और इसके अंदर एक बोलस आया। अब क्या होगा कि जो ये पोर्शन है ये खुद को क्लोज टाइप कर लेगा, मतलब यहाँ कॉन्स्ट्रिक्शन आ जाएगा, जिसके कारण बोलस नीचे पुश हो जाएगा। कुछ देर बाद जब बोलस यहाँ पहुंच जाएगा तो पीछे के पार्ट रिलैक्स हो जाएंगे और ये पार्ट कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाएगा, इसके कारण बोलस और नीचे चला जाएगा। इसीलिए जब आप उल्टे भी हों, मतलब अगर आप सर के बल नीचे भी बैठे हों, तो ऐसे सिचुएशन में भी आपके फूड को स्वॉलो करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये ग्रेविटी से नहीं होता, ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट से होता है। हम लोग आगे बढ़ते हैं। Food going the wrong way, जैसा मैंने आपको बताया कि अगर फूड पाइप में फूड चला जाता है तो इंटेंस कफिंग होने लगती है। यहाँ पर काफ़ी बेहतरीन ढंग से एक्सप्लेन किया गया है जो, आ, स्वालोइंग का प्रोसेस होता है। आप इसे एक बार देख सकते हैं कि कैसे हमारी एपिग्लॉटिस बंद हो जाती है और जो फूड होता है उसके पास एक ही रास्ता होता है, डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में जाना। Esophagus. Esophagus is a tube which simply conducts the food from the throat to the stomach. It passes down a diaphragm close to the backbone. It does not produce any digestive enzyme. तो ईसोफेगस का डाइजेशन में कोई डायरेक्टली काम नहीं है, ये बस एक पासेज है जो कि हमारे माउथ से हमारे स्टमक तक फूड को ले जाता है। Stomach. The stomach is an elastic bag located below the diaphragm. In an average adult, it can hold 2 to 3 liters of food. Its walls are highly muscular and churn the food thoroughly to mix with the gastric juices secreted by the inner lining. The opening of the stomach into the intestine is called pylorus. It has a ring of muscle sphincter to keep the opening closed like a valve to prevent food Passing from the stomach until it is thoroughly churned up. तो जो स्टमक होता है वो काफ़ी ज़्यादा कैपेसिटी होती है, जैसे टू टू थ्री लीटर्स आप देख सकते हैं। इसके वॉल्स हाईली मस्कुलर होते हैं। इससे दो फंक्शन हम कह सकते हैं कि अचीव हो जाता है कि यहाँ फूड को मिक्स कर लिया जाता है थॉरली जो गैस्ट्रिक जूसेस होते हैं उनके साथ। इसके साथ ही आ, मसल को अगर फूड ज़्यादा दे दिया जाए तो वो मसल्स एक्सपैंड कर जाते हैं और वहाँ पर फूड थोड़ा बहुत रह जाता है। लेकिन अगर एक एक्सट्रीम लिमिट तक इसे पहुँचा दिया जाए तो जो ऊपर का स्फिंक्टर होता है, जो ऊपर का वाल्व होता है ईसोफेगस को प्रोटेक्ट करने वाला, वो खुल जाता है और वोमिटिंग हो जाती है। तो स्टमक कंटेन करने की कोशिश करता है काफ़ी हद तक हमारे फूड को, लेकिन जब वो ज़्यादा हो जाता है तो वॉमिटिंग की प्रोसेस होती है। It also prevents re, uh, uh, regurgitation from the duodenum. A similar sphincter termed cardiac sphincter prevent is present at the front end of the stomach to prevent backflow of food into the esophagus. तो हमारे स्टमक के मेनली यही तीन पार्ट्स होते हैं, कार्डियक, फंडिक और पायरोलिक। कार्डियक स्फिंक्टर जो होता है वो ईसोफेगस को क्लोज करके रखता है और इसी कार्डियक स्फिंक्टर के खुल जाने पर जो वॉमिटिंग का प्रोसेस होता है वो होता है। पायरोलिक स्फिंक्टर नीचे की तरफ होता है जो कि इंटेस्टाइन में जाने से रोकता है फूड को। कभी-कभी ये पायरोलिक स्फिंक्टर का फंक्शन खराब हो जाता है जिसके कारण जो फूड का इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है। इसे ठीक करने के लिए जनरली मेडिसिन को कंसल्ट करना पड़ता है। Gastric juices is secreted by the inner lining of the stomach. It is a colorless, highly acidic liquid containing water, some salts, hydrochloric acid and an enzyme called pepsin. तो होता क्या है कि पेप्सिन को एक्टिवेट करने के लिए काफ़ी कम पीएच चाहिए होती है, मतलब काफ़ी एसिडिक सॉल्यूशन में ही पेप्सिन एक्टिवेट हो पाता है और पेप्सिनोजेन बन पाता है। इसीलिए वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड सेक्रीट होता है स्टमक में। और आपने, अगर आपने देखा होगा तो जो म्यूकस होता है, म्यूकस का एक मेम्ब्रेन लगा रहता है स्टमक के इनर लाइनिंग पे, ताकि जो स्टमक के सेल्स हैं उन्हें बचाया जा सके हाइड्रोक्लोरिक एसिड से। तो HCl काफ़ी कोरोसिव होता है और काफ़ी एसिडिक होता है, इसीलिए हमारे जो इनर सेल्स हैं उन्हें प्रोटेक्ट करने की ज़रूरत होती है और म्यूकस मेम्ब्रेन यही करता है। In fact, the pepsin is first secreted as pepsinogen, which is then changed to pepsin by the acid. Pepsin digests proteins about 20% into peptides. तो पेप्सिनोजेन के फॉर्म में सेक्रीट होता है। पेप्सिनोजेन असल में एक एंजाइम हम इसे नहीं कहेंगे, ये एक डीएक्टिवेटेड फॉर्म होता है पेप्सिन एंजाइम का, और इस पेप्सिनोजेन को पेप्सिन में कन्वर्ट करता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड का जो मीडियम होता है उसका पीएच अप्रॉक्सीमेटली 2 के आसपास होता है, और इस पीएच पर पेप्सिनोजेन पेप्सिन में कन्वर्ट करके हमारे प्रोटीन्स को पेप्टाइड्स में तोड़ देता है। यहाँ पर पूरा डाइजेशन नहीं होता, अप्रॉक्सीमेटली 20% ही प्रोटीन का डाइजेशन होता है, बाकी इंटेस्टाइन में किया जाता है।
पेप्सिनोजेन को पेप्सिन में कन्वर्ट करता है HCl, फिर प्रोटीन्स को ये पेप्सिन पेप्टाइड्स में कन्वर्ट करता है। प्रोरेनिन को रेनिन में और फिर रेनिन मिल्क प्रोटीन को पैरासीन पैराकैसिन में कन्वर्ट करता है। तो ये जो रेनिन का जो काम है ये जनरली एडल्ट्स में ख़त्म हो जाता है, मतलब जो चिल्ड्रन होते हैं उन्हीं में ये ज़्यादा देखने को मिलता है कि रेनिन को पैराकैसिन में कन्वर्ट किया जा रहा है स्टमक में। जो एडल्ट्स होते हैं उनके जो मिल्क प्रोटीन्स होते हैं उनका डाइजेशन जनरली इंटेस्टाइन में जाकर ही कंप्लीट होता है। The food stays in the stomach for about three hours and it attains a pulp-like form called the chyme. Now the pylorus opens intermittently to allow the chyme to move to the intestine little by little. तो आप यहाँ एक और वर्ड याद रखें कि चाइम बोला जाता है जो भी फूड निकलता है स्टमक से। पिछला जब माउथ से पार होकर इसोफेगस में जो फूड आया था उसे बोलस कहा जाता था, और जो इस स्टमक से पास होकर इंटेस्टाइन में जा रहा है उसे चाइम कहा जाता है। आप इस वर्ड को याद रखें क्योंकि इससे डायरेक्टली क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं एग्जाम्स में। The small intestine. The small intestine is a tube about 7 meters long and about 2.5 centimeters wide. It is coiled and folded in the abdomen. Its three subregions are as follows. तो जो हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन होता है इसका लेंथ आप देख सकते हैं 7 मीटर्स होता है, लेकिन हमारी जो अप्रॉक्सीमेटली बॉडी हाइट होती है वो 1.6, 1.7, 1.8 मीटर ही होता है। इसके कारण इंटेस्टाइन जो स्मॉल इंटेस्टाइन है वो काफ़ी ज़्यादा कॉइल्ड स्ट्रक्चर होता है, मतलब इसके काफ़ी सारे कॉइल्स बने होते हैं स्ट्रक्चर में, और इसी कारण से ये स्मॉल इंटेस्टाइन हमारे बॉडी के अंदर फिट हो पाता है। इसके जो तीन पार्ट्स हैं वो है डुओडेनम, जेजुनम और इलियम। डुओडेनम इसका शॉर्ट अपर पार्ट है जो कि स्टमक के तुरंत बाद होता है। यहाँ डुओ का मतलब टू और डेनिंग का मतलब टेन होता है। The common bile duct opens into this part. जो कॉमन बाइल डक्ट की बात हमने शुरू में देखी थी, लिवर से जो बाइल सेक्रीट होता है वो गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है, और गॉल ब्लैडर और लिवर की जो कॉमन डक्ट होती है जिसे कॉमन बाइल डक्ट कहा जाता है वो इसी डुओडेनम में खुलता है। लिवर से भी कुछ एंजाइम्स आते हैं, वो डाइजेशन में डायरेक्टली तो पार्टिसिपेट नहीं करते, लेकिन उनकी भी कई सारी फंक्शंस होती हैं जो कि इसी डुओडेनम में कंप्लीट की जाती हैं। अगला है jejunum, next short region of about two metres. Jejunum means empty because it is nearly always empty after death as found in dissections and or in postmortems. तो हुआ क्या कि इनके जब पार्ट्स का नाम रखा जा रहा था तो वो जनरली पोस्टमार्टम के बाद जो ढूंढा गया था और उसके बाद इन्हें रखा जाता था। तो जेजुनम ऑल ऑलमोस्ट हर समय ही एम्प्टी रहता था डेड लोगों में, जिसके कारण इसे डेड ट्यूब मतलब एम्प्टी ट्यूब का नाम दिया गया था।
इलियम, इलियम 4 मीटर्स का होता है और ये लॉन्गेस्ट पार्ट होता है स्मॉल इंटेस्टाइन का। The inner lining of ileum is produced into a great number of tiny finger-like projections called villi. Villi के बारे में हम थोड़ा और डिटेल में यहाँ पर एक डायग्राम से समझ सकते हैं। विलाई में जो पार्ट्स होते हैं, तो होता क्या है कि स्मॉल इंटेस्टाइन का जो सरफेस एरिया होता है उसको बढ़ाने के लिए, मतलब एब्जॉर्प्शन के लिए एक लार्ज सरफेस एरिया की ज़रूरत होती है और इसी सरफेस एरिया को प्रोवाइड करने के लिए विलाई का स्ट्रक्चर अपनाया जाता है। तो आ, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ। मान लीजिए ये स्मॉल इंटेस्टाइन की सरफेस है। अगर नॉर्मली फूड यहाँ एब्जॉर्ब हो रहा होता तो बस इतने ही एरिया में हो पाता, लेकिन अगर हम यहाँ पर विलाई रख देते हैं तो अब फूड के पास ये एरिया भी खाली होता है एब्जॉर्प्शन के लिए। तो भले इससे पूरा लेंथ छोटा हो जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन का, लेकिन जो एरिया होता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। आपने अगर आप मैथ्स को थोड़ा सा कैलकुलेट कर सकते हैं तो आपको दिखेगा कि जो सेम लेंथ के लिए अगर हम इस स्ट्रक्चर का उपयोग करें तो इससे जो एरिया हमें मिलेगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा as compare to a flat region. इसीलिए इस डेडोनम वाले स्ट्रक्चर को हाईली एफिशिएंटली यूज़ किया जाता है हमारी बॉडी में अब्जॉर्प्शन करने के लिए इंटेस्टाइन्स के अंदर। Each villus is covered by single thick, single cell thick epithelium. Inside the villus are contain an artery, a vein, interconnecting blood capillaries and lymph vessel called lacteal. तो लैक्टियल्स का काम जनरली फैट्स को अब्जॉर्ब करना होता है और एपिथेलियम जो होता है यहाँ पे वो सिंगल लेयर्ड होता है ताकि आसानी से फूड अंदर बाहर हो सके। अगला हम लोग चलते हैं adaptations of ileum for absorption of digestive food. It is very long, more surface area provided. The large number of villi further increase the surface area and single cell epithelium, it is narrow for slow movement of food allowing absorption. तो absorption के लिए food अगर जल्दी से पास हो जाएगा तो absorption का जो आ, हम कह सकते हैं टाइम होगा वो काफ़ी कम मिलेगा इन विलाइज में। इसीलिए जो ये ट्यूब होता है वो थिन होता है, डायमीटर में कम होता है ताकि इसका अब्जॉर्प्शन ढंग से किया जा सके। अगला हम लोग बाइल की बात करते हैं। ये लिवर से सेक्रीट होता है और गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। ये एक येलोइश ग्रीन वाटर होता है, प्रोड्यूस होता है लिवर में। The hepatic duct is joined by the cystic duct to form the common bile duct. तो जो हमारा गॉल ब्लैडर होता है वहाँ से सिस्टिक डक्ट जो आता है उसके साथ मिलकर कॉमन बाइल डक्ट बनता है, जो कि डुओडेनम में जाकर जुड़ता है स्मॉल इंटेस्टाइन के, जैसा हमने देखा है कुछ देर पहले ही। The bile may flow directly into the duodenum or as it generally happens, get temporarily stored in the gallbladder. The color of bile is due to the certain pigments biliverdin और bilirubin. Biliverdin और bilirubin के जो कलर्स होते हैं वो ही हमारे यूरिन और फीसेस को भी कलर देने के काम आते हैं।
Produced by the breakdown of dead and worn out red blood cells. तो लिवर में ही जो रेड ब्लड सेल्स के डेड डेड सेल्स होते हैं उन्हें और ब्रेक डाउन किया जाता है और उससे जो पिगमेंट्स निकलते हैं उन्हें ही बिलीवर्डिन और बिलीरुबिन कहा जाता है। It contains a lot of sodium bicarbonate which neutralizes the acid content of food received from the stomach and makes it alkaline to enable the pancreatic and intestinal enzymes to act. Bile salts reduce the surface tension of fats and break them into tiny droplets. Overall, the role of bile is as follows. तो इंटेस्टाइन में जो इंटेस्टिनल एंजाइम्स होते हैं या जो पैंक्रियाटिक एंजाइम्स होते हैं, इन्हें फंक्शन करने के लिए एक बेसिक मीडियम चाहिए होता है। जैसा हमने देखा था कि जो स्टमक का मीडियम था वो काफ़ी एसिडिक था, इसीलिए यहाँ पे जो सॉल्ट्स होते हैं वो जनरली सोडियम और कार्बोनेट के सॉल्ट्स होते हैं, जो कि इस एसिडिक मीडियम को कन्वर्ट कर देते हैं बेसिक मीडियम में, ताकि ढंग से डाइजेशन हो सके आगे के स्टेप्स में। इसके साथ ही जो बाइल में आ, कुछ ऐसे भी एंजाइम्स होते हैं जो कि फैट को इमल्सिफाई करके छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट कर देते हैं ताकि उनका प्रॉपर डाइजेशन हो सके। अगला है पैंक्रियाटिक जूस। पैंक्रियाटिक जूस के जो थ्री टाइप्स ऑफ एंजाइम्स वो मेनली हैं अमाइ अमाइलोप्सिन, जो कि पैंक्रियाटिक अमाइलेज है, जो कि लेफ्ट ओवर स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करता है। मैंने आपको बताया था अमाइलेज किसको कहा जाता है, ऐसे एंजाइम्स जो कि कार्बोहाइड्रेट्स के ब्रेकडाउन में हेल्प करते हैं। वैसे ही यहाँ पर पैंक्रियाटिक अमाइलेज, जिसको अमाइलोप्सिन भी कहा जाता है, वो बचे खुचे स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट कर देता है। तो जनरली माउथ में about 30% ऑफ स्टार्च कन्वर्ट होता है माल्टोज में और बाकी को कन्वर्ट करने का काम इसी पैंक्रियाटिक अमाइलेज का होता है। आगे है trypsin, it acts on remaining proteins and polypeptides to produce smaller peptides and amino acids. Trypsin is first secreted as inactive trypsinogen which is activated to trypsin by an enzyme enterokinase. तो जो ट्रिप्सिन एंजाइम होता है ये बचे खुचे प्रोटीन्स को फर्दर ब्रेक डाउन करता है। आप अगर पढ़े होंगे तो आपको पता होगा कि प्रोटीन्स के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं, प्रोटीन्स के जो बेसिक यूनिट्स होते हैं, उन्हें अमीनो एसिड्स कहा जाता है। इन्हीं में प्रोटीन्स को ब्रेक डाउन करके अमीनो एसिड्स बनाने का काम भी इन्हीं पैंक्रियाटिक और इंटेस्टिनल एंजाइम्स का होता है, जिसमें ट्रिप्सिन भी कुछ कंट्रीब्यूशन करता है। ट्रिप्सिन को जनरेट किया जाता है एक इनएक्टिव फॉर्म में, जिसे ट्रिप्सिनोजेन कहा जाता है। तो आप देख सकते हैं कि जनरली जो इनएक्टिव फॉर्म होते हैं एंजाइम्स के, उनमें ओजेन जुड़ा होता है आगे में। वैसे ही ट्रिप्सिनोजेन को कन्वर्ट करता है एक्टिवेटेड ट्रिप्सिन फॉर्म में एंटेरोकाइनेज। अगला है steapsin, which acts as acts on emulsified fat to split them into fatty acids and glycerol. आपको ये भी याद रखने की ज़रूरत है कि बेसिक यूनिट क्या-क्या होता है हर न्यूट्रिएंट का। कार्बोहाइड्रेट्स के बेसिक यूनिट मोनोसैकेराइड्स होते हैं, फैट्स के और फैट्स के बेसिक यूनिट्स फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल होता है, और प्रोटीन्स के बेसिक यूनिट्स अमीनो एसिड्स होते हैं। हमारे जो डाइजेशन का प्रोसेस है उसका मेन एम यही होता है कि जो कॉम्प्लेक्स फूड मटेरियल्स होते हैं उन्हें सिंपलर ऐसे न्यूट्रिएंट्स में ब्रेक डाउन किया जाए।
Overall the role of pancreatic enzymes are as follows. Tryps, trypsinogen को ट्रिप्सिन में एंटेरोकाइनेज कन्वर्ट करता है, प्रोटीन्स और पेप्टाइड्स को ट्रिप्सिन स्मॉलर पेप्टाइड्स और अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट करता है, लेफ्ट ओवर स्टार्च को अमाइलेज माल्टोज बना देता है और इमल्सिफाइड फैट को steapsin fatty acids plus glycerol बना देता है। इंटेस्टिनल जूस में होता है इरेप्सिन, जिसको पेप्टाइडेज कहते हैं, ये पेप्टाइड्स को अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट करता है। माल्टेज माल्टोज को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। लैक्टेज लैक्टोज को ग्लूकोज और गैलेक्टोज में। इन्वर्टेज सुक्रेज भी कहा जाता है इसको, सुक्रोज और सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रुक्टोज में कन्वर्ट करने के काम आता है। मैं जैसा मैंने आपको बताया कि जो तीन मेजर मोनोसैकेराइड्स होते हैं वो है ग्लूकोज, फ्रुक्टोज और गैलेक्टोज। तो किसी भी डाइजेशन प्रोसेस का एम यही होता है कि जितने भी कार्बोहाइड्रेट्स वहाँ स्टार्च के फॉर्म में हों या सुक्रोज जो कि हम लेते हैं ग्लूकोज वगैरह पीते वक्त उसके फॉर्म में हो, उसे एक मोनोसैकेराइड में कन्वर्ट कर दिया जाए ताकि उसका अब्जॉर्प्शन आसान हो। यहाँ पर भी जैसा हम देख सकते हैं माल्टोज को माल्टेज कन्वर्ट करता है, लैक्टोज को लैक्टेज कन्वर्ट करता है और सुक्रोज को सुक्रेज या फिर इन्वर्टेज कन्वर्ट करता है। अगला है some traces of lipase to digest fats in the fatty acids and glycerol. All these changes are summarized as follows. Peptides, erepsin या पेप्टाइडेज अमीनो एसिड्स में, माल्टोज माल्टेज के प्रेजेंस में दो ग्लूकोज में, आप यहाँ याद रखें कि यहाँ ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज मिलकर माल्टोज बनाता है। सुक्रोज सुक्रेज के प्रेजेंस में glucose plus fructose, lactose lactase के प्रेजेंस में ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज और इमल्सिफाइड फैट लाइपेज के प्रेजेंस में फैटी एसिड्स और ग्लिसरॉल बना देते हैं। Absorption of food. The amino acids and simple sugars have relatively small size molecules which are absorbed through the thin epithelium of villi and reach their blood capillaries to finally enter the blood circulation, first to reach the liver through the hepatic portal vein. तो ग्लूकोज और अमीनो एसिड्स जो होते हैं वो पहले जो अब्जॉर्प्शन इनका आसान होता है क्योंकि ये काफ़ी छोटे होते हैं और ये ब्लड के थ्रू हेपेटिक मतलब लिवर वाले रीजन में चले जाते हैं, जिसके बाद इन्हें बॉडी के अलग अलग पार्ट्स में भेजा जाता है या फिर स्टोर कर लिया जाता है। The fatty acids and glycerol are absorbed in the lymph vessel or the lacteal to enter the lymphatic system, which forms a network all over the body to ultimately empty its content in the bloodstream. The food passes very slowly through the intestine, taking about 4 hours to enter the last part, large intestine. तो जैसा आपने ऊपर देखा था कि इस अब्जॉर्प्शन के प्रोसेस और डाइजेशन भी साथ साथ करने में काफ़ी समय लगता है क्योंकि जो स्मॉल इंटेस्टाइन की डायमीटर होता है वो कम होता है, इसके जो इंटेस्टाइन के जो हम कह सकते हैं एरिया होता है वो कम होता है और फूड के पासेज में थोड़ी दिक्कत होती है। इसी के साथ यहाँ पर जो फैटी एसिड्स होते हैं उन्हें लैक्टियल्स में अब्जॉर्ब किया जाता है, जो कि ऊपर आपने विलाई के स्ट्रक्चर में देखा था। अगर आपने शायद नहीं नोटिस किया था तो मैं आपको दिखा दूं। लैक्टियल्स इसको कहा जाता है, ये लिम्फेटिक सिस्टम के पार्ट होते हैं और ये लिम्फ वेसल्स तक पहुंचाते हैं फैट्स को शुरुआती समय में।
आगे हम लोग बढ़ते हैं the large intestine. The large intestine is about 1.5 metres long. ये स्मॉल इंटेस्टाइन से काफ़ी छोटा होता है और इसके जो तीन पार्ट्स हैं वो है केशम, कोलोन और रेक्टम। तो सेकम, सॉरी, ये एक ब्लाइंड पाउच होता है जो कि जंक्शन पे होता है स्मॉल और लार्ज इंटेस्टाइन के। Blind eye projects a narrow worm shaped called vermiform appendix inflamed and today it is a functionless vestigial organ. तो इस अपेंडिक्स का काम जनरली हम देखते हैं हर्बीवोर्स में होता है। यहाँ पर आ, ऐसे बैक्टीरिया या फिर ऑर्गेनिजम्स रखे जाते हैं जहाँ पर जो कि सेल्यूलोज के ब्रेकडाउन में काफ़ी हेल्प करते हैं, लेकिन हमारे बॉडी में क्योंकि हम अब इतना ज़्यादा सेल्यूलोज डाइट नहीं लेते हैं, इसीलिए एक वेस्टिजियल ऑर्गन बन गया है ओवर the years. इस वेस्टिजियल ऑर्गन्स के बारे में आप और ज़्यादा पढ़ेंगे एवोल्यूशन और जेनेटिक्स जैसे चैप्टर्स में। The colon is much broader than ileum and is a little more than a meter long. It passes up the abdomen on the right, crosses the left just below the stomach and down the left side. तो आपने Digestive System के डायग्राम में देखा था कि ये किस तरह से लार्ज इंटेस्टाइन का जो ये पार्ट होता है, वो मेजर पार्ट जो होता है कोलोन, वो आ, किस तरह से सिचुएटेड होता है हमारे Digestive System में। इसके बाद है rectum, the last part about 15 centimetre long which opens at the anus. ये जो लास्टली एक्सक्रीटा होता है उसे स्टोर करने के काम आता है, जिसके बाद एनस से इसे एक्सक्रीट कर दिया जाता है। मतलब ईजेस्ट हम कह सकते हैं, ईजेशन जो प्रोसेस होता है फूड, अनडाइजेस्टेड फूड को हमारे बॉडी से निकालने का, उसके काम में आता है ये रेक्टम और एनस का साथ में कॉम्बिनेशन। अगला है functions. The large intestine secretes no enzymes, it absorbs much water but very less digested food from the contents which mainly consist of undigested material. After much water is absorbed, the content becomes semi-solid feces which passes into the rectum and are expelled at intervals. The expulsion of undigested remains of the food from the alimentary canal is called defecation. तो आ, आपको एक पॉइंट याद रखने की ज़रूरत है कि defecation is not an example of excretion. मतलब आ, भले ये अनडाइजेस्टेड फूड है लेकिन एक्सक्रीशन के ओवरऑल प्रोसेस में इसे नहीं इंक्लूड किया जाता, इसे ईजेशन कहा जाता है या डेफिकेशन कहा जाता है। The feces are normally composed of nearly 75% water and 25% solid matter, which again consists of 30% dead bacteria, 10 to 20% fats, 2 to 3% proteins और 30% roughage. The bad odor of feces is due to bacterial action in it. तो आपको ये परसेंटेज याद रखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर एक काफ़ी बेहतर ढंग से दिया गया है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट एक बार ले सकते हैं कि कौन कौन से पार्ट्स का क्या क्या फंक्शन होता है और यहाँ डाइजेशन का क्या क्या प्रोडक्ट होता है किस किस पार्ट में और किस किस एंजाइम से।
अगला हम लोग देखते हैं assimilation of food. Assimilation is the conversion of absorbed digested food into body material. आप अगर जूनियर क्लासेस में आपने देखा होगा कि डाइजेशन के जो कंप्लीट प्रोसेस होता है उसमें असिमिलेशन भी एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। ये उतना ही इम्पॉर्टेंट होता है हमारी बॉडी के लिए जितना इम्पॉर्टेंट एब्जॉर्प्शन या फिर इंजेशन या फिर ईजेशन होता है। तो असिमिलेशन में क्या होता है कि जो बॉडी में बॉडी में जो फूड पार्टिकल्स हमने अब्जॉर्ब कर लिए हैं, जो न्यूट्रिएंट्स हमने ले लिए हैं, उन्हें अब सेल बिल्डिंग और सेल के एब्जॉर्प्शन और कामों में लाया जाए। तो यहाँ हम देख सकते हैं the food digested and absorbed by the gut are transported in two ways, through hepatic portal system and through lymphatic system. Simple sugar, amino acid, vitamin, mineral are carried to the liver by the hepatic portal vein. The liver converts any excess glucose into insoluble glycogen which can be temporarily stored. तो जो ग्लूकोज एक्स्ट्रा हो जाता है हमारी बॉडी में उसे स्टोर कर लिया जाता है ग्लाइकोजन की फॉर्म में। आप याद रखें कि प्लांट्स में जो स्टोरेज का जो स्टोर होता है फूड, एक्स्ट्रा फूड या एक्स्ट्रा शुगर, उसे स्टार्च कहा जाता है, जबकि ह्यूमंस में और बाकी एनिमल्स में इसे ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर किया जाता है। When needed, the liver reconverts the glycogen into glucose and puts it back into the blood circulation. The glucose is required in the body tissue as a source of energy in cellular respiration and also synthesis of certain compounds. तो इस ग्लूकोज को कन्वर्ट करने में ग्लाइकोजन में इंसुलिन नाम के कम एंजाइम का हम कह सकते हैं, इंसुलिन का यूज होता है। और इसके बारे में आप लोग आगे पढ़ेंगे जब आप, जब आप नर्वस सिस्टम और उसके बाद के चैप्टर्स पढ़ेंगे, जहां पर हमें डक्टलेस ग्लैंड्स जो होते हैं उनके बारे में पढ़ना है। The amino acids circulate in the body and they serve as building blocks of protein. The amino acids cannot be stored. Any excess amino acids are broken down by the liver by a process called deamination. Amino acids को स्टोर करने का हमारे बॉडी में कोई भी प्रोसेस नहीं है, इसीलिए इन्हें तोड़ दिया जाता है फर्दर डी अमीनेशन में। Which the nitrogen containing amino group is removed and converted into urea for excretion and the remaining part forms glucose which can be utilized. वो जो यूरिया बनता है उसे एक्सक्रीशन का पार्ट माना जाता है, उसे वो एक हार्मफुल सब्सटेंस है हमारी बॉडी के लिए, और अगर वो एक्यूमुलेट कर जाता है हमारी बॉडी में तो वो हमारे हेल्थ को ख़राब कर सकता है और हमें कई सारी बीमारियां भी हो सकती हैं। उसी यूरिया को एक्सक्रीट किया जाता है यूरिन के फॉर्म में, और भी कुछ फॉर्म्स होते हैं जिसके बारे में हम लोग एक्सक्रीटरी सिस्टम वाले वीडियो में पढ़ेंगे। The fatty acids and glycerol absorbed by the gut are transported mainly through the intestinal villi and lymphatic system. The thoracic duct of the lymphatic system empties into a large veins carrying blood to the heart. Some fats are used in the synthesis of certain compounds in the body cells. The excess quantity is deposited chiefly below the skin as subcutaneous fat and around certain visceral organs in smaller quantities. Fats को स्टोर जनरली हमारे स्किन के नीचे किया जाता है, और कभी-कभी क्या होता है कि फैट्स जो होते हैं वो विसरल ऑर्गन्स के नीचे भी स्टोर किए जाते हैं।
अगला है liver. Liver is the largest gland of the body, weighing about 1500 grams on an average. ये 1.5 kgs का होता है और ये लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, ये आपने बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं इसके बारे में। Functions of liver other than production of bile, ये उस स्कूल के सिलेबस में नहीं है, लेकिन हमें काफ़ी ज़रूरी है इन फंक्शंस को पढ़ना, क्योंकि हो सकता है आपके जो एग्जाम्स हैं उनमें ये पूछे जाएं। Control of blood sugar levels, it regulates blood sugar by retaining excess glucose received as product of carbohydrates, जैसा मैंने आपको बताया। Control of amino acid, amino acid levels, amino acid के लेवल्स भी बढ़ना एक अच्छी बात नहीं है हमारे बॉडी के लिए और ये काफ़ी हार्मफुल हो सकता है, तो लिवर उसे भी कंट्रोल करता है। Synthesis of fetal red blood cells, red blood cells की सिंथेसिस भी यहाँ पर होती है, लेकिन एडल्ट्स में जनरली ये प्रोसेस बोन मैरो में किया जाता है। इसके बारे में भी आप लोग सर्कुलेटरी सिस्टम वाले चैप्टर में पढ़ेंगे। It produces fibrinogen and prothrombin which are used in blood clotting. Blood clotting का प्रोसेस भी आप ब्लड वाले पार्ट में पढ़ेंगे, जहां प्रोथ्रोम्बिन और फाइब्रिनोजेन जो होता है ये हेल्प करती है हमारे बॉडी को ब्लड क्लॉट करने में। ये भी लिवर में ही प्रोड्यूस होता है। It produces heparin जो कि एक एंटीकोएगुलेंट है। एंटीकोएगुलेंट का मतलब हमारे बॉडी में जो ब्लड फ्लो हो रहा है वो कहीं रुक ना जाए, जम ना जाए, इसके लिए ये हेपारिन यूज़ किया जाता है हमारे। तो कभी-कभी क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स हम कहते हैं ना कि ब्लड जाम हो गया है, वो क्या होता है कि ब्लड वेसल्स हमारे बॉडी के अंदर ही कोलैप्स कर जाते हैं या फिर फट जाते हैं, जिसके कारण जो ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है वहाँ पे। हमारी बॉडी कोशिश करती है कि जो फ्लोइंग ब्लड है वो कभी न रुके और उसी में ये हेपारिन हेल्प करता है। It regulates blood volume by acting as a temporary store of excess water. It destroyed dead red blood cells, जैसा हमने देखा कि उसी डेड रेड ब्लड सेल्स के डिस्ट्रक्शन के कारण वो दो पिगमेंट्स बनते हैं। Storage, it stores iron, copper and silver several vitamins. तो जो भी फैट सॉल्युबल विटामिन्स होते हैं वो लिवर में स्टोर हो जाते हैं कुछ समय के लिए। It excretes toxic and metallic poisons. It produces heat by cellular metabolism and detoxification, detoxify substances including drugs and alcohols. इसीलिए हम कहते हैं कि जब अल्कोहल कंजम्पशन बढ़ जाती है तो लिवर के खराब होने की पॉसिबिलिटी भी बढ़ सकती है उन लोगों में। Certain experiments on digestion, in experiments को याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको जनरली कौन-कौन से कंपाउंड यूज़ होते हैं, जैसे आयोडीन का यूज़ किया जाता है, या फिर जो क्रक्स आपको समझने की ज़रूरत है कि क्या-क्या होता है। इस स्टार्च वाले एक्सपेरिमेंट में आ, एक बार सलाइवा डाला जाता है और एक बार नहीं डाला जाता, फिर आयोडीन डाल के टेस्ट किया जाता है कि कहाँ स्टार्च है कहाँ नहीं। तो इससे प्रूफ हमें मिल जाता है कि सलाइवा में स्टार्च को डाइजेस्ट करने की क्षमता है, मतलब जो सलाइवा होता है वो स्टार्च को डाइजेस्ट कर लेता है। वैसे ही action of pepsin on egg white और effect of acidity and alkalinity on enzyme reaction, इसके साथ टेस्ट ऑफ प्रोटीन और test of fats and oil आप देख सकते हैं। फैट और ऑयल का टेस्ट तो काफ़ी आसान होता है, आपको बस पेपर रब कर देना होता है और अगर उस पेपर में वो फैट्स थोड़ा सा लग जाता है, मतलब उसमें फैट का प्रेजेंट है, फैट की प्रेजेंस है या फिर ऑयल की प्रेजेंस है।
इसी के साथ ये चैप्टर ख़त्म हुआ और कुछ बचा है नहीं। आपको जो भी चैप्टर नेक्स्ट चाहिए होगा आप नीचे कमेंट्स में लिख सकते हैं, या फिर मैं अपने शेड्यूल के हिसाब से ही नेक्स्ट चैप्टर ले आऊँगा। Thank you.